YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनके संसदीय क्षेत्र यानी कि वाराणसी में घेरने की तैयारी अब पूरी हो चुकी है। वाराणसी में आज शत्रुघ्न सिन्हा और यशवंत सिन्हा मोदी विरोधियों के साथ मंच शेयर करेंगे। मोदी सरकार के विरोध में आज से शुरू हो रही आम आदमी पार्टी की पदयात्रा में बीजेपी सांसद शत्रुघ्न सिन्हा और यशवंत सिन्हा भी शामिल होंगे। कई गांव, कस्बों और शहर से होते हुए 8 जुलाई को यात्रा का पहला चरण बलिया में पूरा होगा। वहीं शत्रुघ्न सिन्हा और यशवंत सिन्हा की ओर से विरोधियों के साथ मंच साझा करने की बात से बीजेपी में अब खलबली मची हुई है। तो आपको बता दें, और अब आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी राजनीतिक दल चुनावी रणनीति बनाने में लगे हुए हैं और विभिन्न दलों के कद्दावर नेताओं को अपने पाले में लेने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। इसी कड़ी में हरदोई में बीजेपी को अपना कुनबा बढ़ाने में बड़ी सफलता हाथ लगी है। यहाँ की पाली नगर पंचायत की अध्यक्ष दीपा अवस्थी ने अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ बीजेपी का दामन थाम लिया है। आपको बता दें कि दीपा अवस्थी पूर्व अध्यक्ष और क्षेत्र के कद्दावर नेता लक्ष्मीकांत वाजपेयी की पुत्री है, जिनका क्षेत्र में खासा दबदबा है। यहां हुए एक भव्य कार्यक्रम में उन्होंने बीजेपी का दामन थाम लिया। इस मौके पर बीजेपी जिला अध्यक्ष कृष्ण शास्त्री, स्थानीय बीजेपी विधायक माधवेंद्र सिंह और शाहबाद की विधायिका रजनी तिवारी शामिल हुए। इसके साथ ही मंच पर वे नेता भी एक साथ नजर आए जो नगर पंचायत के चुनाव में एक दूसरे के विरोधी थे। तो साथ ही आपको अब अगली खबर की ओर लेकर चलते हैं, जहां पर हम बात करेंगे यूपी में योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली सरकार की। जी हां, इनके शासन में इमारतों का भगवाकरण लगातार जारी है। एनेक्स और सरकारी बंगलों के बाद अब श्रावस्ती समय सरकारी स्कूलों को केसरिया रंग में पेंट करने का मामला सामने आया है। खबरों के मुताबिक श्रावस्ती के हरिहरपुर रानी ब्लॉक में सरकारी स्कूल का भगवाकरण कर दिया गया, जिससे इलाके में स्कूल चर्चा का विषय बना हुआ है, जिस पर विभागीय अधिकारी चुप्पी साधे हुए हैं। वहीं जब इस पर Khabrain Abhi Tak ने बेसिक शिक्षा अधिकारी से बात की तो उन्होंने बताया कि अभी तक कोई ऐसी जानकारी उन्हें नहीं मिली है। दरअसल यूपी के सीएम संन्यासी हैं, इसलिए वो भगवा रंग पहनते हैं, लेकिन संन्यासी को खुश करने के लिए अफसर हर चीज भगवा कर रहे हैं।